आज आई मैं फिर एक नहीं रेसिपी के साथ आज मैं बना रही हूं चिकन शंगाई वह भी मेरी स्टाइल में तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो ला सब्सक्राइब के बटन दबाईए पास वाली बेल आइकन को दबान से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी यहां मैं दो सो पचाज गिराम गोल्लेश चिकन लीव हूँ इसे मैं इस तरह से लंबी लंबी पीसेस में कटकर के लीव हूँ आप हम चिकन को मेरीनेट करेंगे आदा चमच गर्म मसाला थोड़ा सा नमक एक चमच लसन अद्रेकी पेस्ट अंडे का वाइड पॉर्शन डालेंगे दो चमच कॉर्ण फ्लॉर इसे हम आच्ची तरह से मिक्स करेंगे चिकन को मसाल आच्ची तरह से लग चुका है इसे हम 10 मिनिट मैरीनेट के लिए रखेंगे 10 मिनिट हो चुके है चिकन आच्ची तरह से मैरीनेट हो चुका है यहाँ मैं एक कड़े में ओईल गरम होने के लिए रखी हूँ ओईल हमारा अच्छी तरह से गरम हो चुका है अब हम इसमें चिकन के पीसेज डालेंगे इसे मीडियम फिलेम पर पाँच मिनिट तक अच्छी तरह से फ्राइब करके लेंगे चिकन के पीसे सामरे अच्छी तरह से फ्राय हो चुग है अब हम इसे प्लेट में निकाल के लेंगे यहाँ एक पैन में मैं दो चमच वाइल गरम होने के लिए रखी हूँ अब हम इसमें एक चमच गिरिन चिली सॉस डालेंगे एक चमच रेड चिली सॉस आदा चमच सोया सॉस आदा चमच वीनिगर दो चमच टैमेटो केचप आदा चमच सफेद मिर्च पॉडर एक चमच औरगयनो एक चमच चिली फ्लेक्स आदा चमच कस्तूरी मेती इन सब को आच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसकी फिलेम हम लो रखेंगे तीन चमच कॉर्णो फ्लावर आदी वाटी पानी इसका हम गोल बना के डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे अब हम इसमें थोड़ी से बीन्स डालेंगे थोड़ी सी प्याज हम इस तरह से कट करके डालेंगे थोड़ी सी सिमला मिर्च अब हम इसमें फ्राइ किये हुए चिकन के पीसेस डालेंगे इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम इसमें एक चमच काली तिल डालेंगे इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम इसमें चीज स्लाइस डालेंगे चीज सलाइस ये आफशनल है आप डालना चाती हो तो डालिए इसके उपर हम थोड़ा सा औरगयानो डालेंगे थोड़ा से चिली फलेक्स डालेंगे इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे चिकन शंगा ये हमारा बन चुका है आप ये रेसीपी ज़रूर ट्राइक कीजिए धे जटपड़ा और बड़ी मज़ेदार बनने वाली डिश है आज क्या आपको ये रेसीपी कैसी लगे मुझे कमिट बॉक्स में ज़रूर बताईए रेसीपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सस्प्राइब कीजिए चलो चलती हूँ दौाओं में याद रखिएगा फिर मिलूंगे एक नई रेसीपी के साथ चलो अल्ला हाफिज